Cross cultural psychology of work. हमारी ज़िंदगियों में जितनी अहम हमारी सोसाइटी है, हमारे घर हैं, हमारी personal health, mental health, nutrition, gender roles, socialization, development और ये सारे कॉन्सेप्ट जो हम कर चुके हैं, करेक्टर स्ट्रेंथ्स, फ्लरिशिंग। एक काम जो हर इंसान करता है वो है काम, नौकरी, बिजनेस, कमाने का कोई ना कोई तरीका। हर लेवल ऑफ सोसाइटी पे हर इंसान का कोई ना कोई काम है। क्या क्रॉस कल्चरली मुख्तलिफ कल्चर्स में जो हम काम की हमारी जगह है, काम की जगह में जो हमारे तरीके हैं, वहाँ पे जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो हमारे जहन में होते हैं जब हम काम करते हैं, क्या इसको भी स्टडी किया गया है? तो it's time to look at, after all the other topics that we have done in cross cultural psychology, are the workplaces and organizations also affected by the cultures where they are based? इसमें बड़े इंटरेस्टिंग सवाल हैं। एक कंपनी है, वो मल्टीनेशनल है, वो मैकडोनल्ड है या वो नेस्ले है या कोई भी कंपनी जिसको आप अक्रॉस ग्लोब आपको पाई जाती है, हेल्थ सर्विस हो गई या कमोडिटी हो गई या इंटरनेट की सर्विसेज हैं which are mostly based from America, Google है या फेसबुक है या ट्विटर है। अच्छा, अब ये इनके ऑफिसेज हैं हर जगह पे, इनकी फैक्ट्रीज भी हैं कई जगहों पे, इनके सर्विस सेंटर भी हैं, मैन्युफैक्चरिंग के भी हैं, इंटरनेशनल ब्रांड्स भी हैं। तो क्या वहाँ पे जो लोग एम्प्लॉय होते हैं वो वहीं के लोग होते हैं? तो क्या वहाँ ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर किसी कल्चर या मुल्क के हिसाब से क्या वहाँ में कोई उनके बिहेवियर में या किसी और तरीके से इदारे में कोई तब्दीली होती है? और इसके अलावा ऐसे इदारे भी होते हैं जिस किसी मुल्क के अपने अंदर होते हैं। ये टॉपिक बहुत बड़ा है, इसके ऊपर कुछ बुक्स हैं जिनकी रेफरेंस मैंने दी है, आर्टिकल्स की दी है, but just to touch this topic and give you an idea of the resources which are available if you want to look at the cross cultural psychology of work. Cross cultural organizational psychology एक ऐसा डिसिप्लिन है जो human behaviour at work place को कंपेयर करता है अक्रॉस सोसाइटीज़। अब क्या इसमें सिमिलैरिटीज़ हैं? यस, हर किसी ने दफ्तर आना है, काम पे आना है, पैसे लेने हैं, टीम वर्क करना है, अपनी डिलीवर करना है जिसके लिए आपको हायर किया गया है। लेकिन तो ये तो कॉमन चीज़ें होंगी। एक ऑफिस स्पेस भी होती है, उसमें टाइमिंग्स होती हैं, उसमें रूल्स होते हैं, उसमें पोजीशंस और रोल्स होते हैं, उसमें ओहदे होते हैं, वगैरह वगैरह।
अब डिफरेंसेस भी हैं क्या इसमें? ज़्यादा क्वेश्चन मार्क हैं, but yes, very interesting one. George Bernard Shaw ने एक दफ़ा कहा था, और ये मैंने ये जो बुक है नीचे इसमें से कोट लिया है, England and America are two countries divided by a common language. इसका मतलब क्या है? दोनों इंग्लिश बोलते हैं पर दोनों उससे कुछ और मतलब समझ सकते हैं। तो ये दो मुल्कों की बात है जो एक मुल्क में जाके दूसरे मुल्क से लोग आबाद हुए, यानी अमेरिका से इंग्लैंड में, और वो एक ही ज़बान बोलते हैं, but as they saying they are divided. Bernard Shaw was a great humorist. इसकी जो रेफरेंस है वो psychology in cross cultural perspective से मैंने दी है। अब ये देखें, हर कंट्री में मैनेजर्स होते हैं और वो मैनेज करते हैं, लेकिन जब हम ये डिफाइन <laughs> करने की कोशिश करें कि मैनेज करने का मतलब क्या होता है, तो आप ये कोई अनयूजुअल बात नहीं है कि ऐसे लगता है कि हम दो अलग ज़बानें बोल रहे हैं। हम इस चीज़ से क्या मतलब रखते हैं मैनेज करने से? कुछ इदारों के अपने कल्चर होता है या कुछ कल्चर्स में मैनेज करने का मतलब ये होता है कि उसकी पर्सनल चॉइसेस, लिबर्टी भी मैनेज हो रही है। I have seen that in Pakistani culture also. जी हर बात एच ओ डी से पूछ लें, मेरा पर्सनल ओपिनियन नहीं है, या मैं उनकी खुशामद करूँगा तो मेरी कोई बात की वुक़अत होगी। अब that's a kind of culture in some organizations और इन सम कल्चर्स। तो इसका मतलब है कि मैनेजमेंट का भी कोई एक मतलब नहीं समझा जाता कि क्या क्या वो मैनेज किया जा रहा है। ऑर्गेनाइजेशनल psychology एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है for understanding individual and organizational behaviour. ठीक है, This discipline combines research from social psychology and organizational behavior और क्या स्टडी करती है? Leadership, teams, motivation, values and attitudes. Cross cultural psychology एक फ्रेमवर्क देती है आपको, जो हम इतनी देर से समझ रहे हैं कि कैसे ह्यूमन बिहेवियर जो है वो कल्चर्स के अक्रॉस डिफरेंट होता है या कैसे एक जैसा होता है। अब इंडिविजुअल एंड ग्रुप दोनों की फंक्शनिंग अक्रॉस द कल्चर्स कैसे फ़र्क है, मसलन फैमिलीज या इदारे कैसे फ़र्क हैं और इंसान ज़ाती तौर पे, इनफरादी तौर पे कैसे फ़र्क। Organizational psychology cross cultural perspective में देखने से हम ये बेहतर प्रिपेयर कर सकते हैं आ, इदारों को और अफराद को जो उसमें काम करते हैं कि आजकल जो ग्लोबल हो गई हैं, मल्टीनेशनल हो गई हैं ऑर्गेनाइजेशन, या आप कहीं और काम करने जाते हैं तो आप उसको वहाँ पे एडजस्ट कर सकें, समझ सकें और आपके नॉलेज में ये चीज़ हो। ये एक म्यूज़ियम है of work and culture Rhode Island USA में। वहाँ पे बहुत इमिग्रेंट वर्कर्स आए थे काम करने and they were celebrating the textile workers. किस तरह की ये पूरा राइट को म्यूज़ियम का इनर एक सीन है और लेफ्ट को एक टेक्सटाइल वर्कर है जब वो अर्ली टाइम में आए थे, उसमें।
कोरियन थे, उसमें वेनेजुएलन थे, उसमें अफ्रीका के लोग थे, उसमें स्पेनिश लोग थे, जिसको भी ज़रूरत थी कमाई की वो दूसरे मुल्क में जाके कर रहा था। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह दुबई में आपको हर मुल्क के हर रंग के लोग मिलते हैं, काश कभी वो भी एक म्यूज़ियम बनाएं जिसमें they celebrate the the immigrant workers, the people who come and work there, even if they are not immigrants, they are temporarily or full time or for long time working there. तो उनकी सारी इकोनॉमी तो उन्हीं लोगों पे चल रही है जो दूसरे मुल्कों से वहाँ आके काम कर रहे हैं। तो I think Dubai should and other countries and America and USA and Europe should appreciate people who contributed their life to their work and contributed to the economic life of that country. अब यही सूरत अगर पाकिस्तान में देखें तो छोटे शहरों से बहुत सारे लोग मसलन कराची में काम करते हैं। It's time to celebrate the people who live their life in the mountains and villages. गांव और पहाड़ों में खूबसूरत साफ़ सुथरी सिंपल ज़िंदगी, हेल्दी ज़िंदगी छोड़ के वो आपके पोल्यूटेड शहरों में आके आपकी इंडस्ट्री चलाते हैं, आपके इदारे चलाते हैं। तो that is psychology of work. इस पर जो रिसर्च हुई भी है, एक मैं आपको बताती हूँ, उन्होंने ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर और बिहेवियर को स्टडी किया चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स में। कुछ चीज़ें सिमिलर थी, जैसे सिविक वर्चू यानी शहरी जो खूबियाँ क्वालिटीज़ होती हैं आपके अंदर, एल्ट्रुइज्म यानी हेल्पिंग लोगों को, कॉन्शियसनेस यानी फ़र्ज़ शनासी, और कुछ फ़र्क थी चाइना और अमेरिका में। मसलन स्पोर्ट्समैनशिप एंड कर्टसी जो है वो रेलेवेंट नहीं थी चाइना के लिए, और एक चाइना में चीज़ थी जो अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर में नज़र ही नहीं आई, वो थी इंटरपर्सनल हार्मनी। एक दूसरे से मुकाबला नहीं ऊपर चढ़ने के लिए, बल्कि इंटरपर्सनल हार्मनी, यगानगी और हम आहंगी। इसी तरह कंपनी के रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करना, ये सिर्फ चाइना में ही नज़र आया। तो ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर दो कंट्रीज़ का स्टडी किया गया। मैं कुछ रिसर्चेस बताऊंगी, देर होल बुक्स जो कि मैंने दी हुई हैं। एक इंटरेस्टिंग किसी ने बताया हुआ है कि अमेरिकन्स ने एक ब्रिटिश कंपनी थी किसी आ, मुल्क में मैन्युफैक्चरिंग की, उसमें ला के अपना कल्चर नाफिज किया। हिस्ट्री की सबसे बड़ी स्ट्राइक हुई, क्योंकि they were not used to the American culture of business. It was a British company in another country. फिर उन्होंने एम्प्लॉयज़ का कंपैरिजन किया जो एक ही कंपनी में अमेरिका, मैक्सिको, पोलैंड और इंडिया में काम करते थे। इसके भी रिजल्ट बड़े इंटरेस्टिंग है। एम्पावरमेंट जो है वो नेगेटिवली एसोसिएटेड थी, अगर एम्पावरमेंट ज़्यादा थी तो सुपरविजन जो है उस वो कम हो जाती थी। ये इंडिया में है, यानी अगर आप ज़्यादा इंडिपेंडेंट और एम्पावर्ड फील कर रहे हैं एज एम्प्लॉय तो फिर जो सुपरविजन की सेटिस्फेक्शन है वो कम होगी। अब ये इंडिया का है। And United States, Mexico, Poland में भी मिलते जुलते रिजल्ट थे।
Satisfaction with co-workers was positively related with empowerment in Poland, negatively related in India, and showed no effect in Mexico and United States. अब आप इस पे गौर करते रहें कि यूनाइटेड स्टेट्स और मैक्सिको में ऐसा क्यों था, because there is a lot that we need to explain about the results. तो जब आप ये पढ़ेंगे तो उसकी पूरी डिस्कशन मिलेगी and some of your assignments would be related to के जो फाइंडिंग्स हैं उसका क्या एक्सप्लेनेशन दी गई है उस आर्टिकल की डिस्कशन में। इसी रिसर्च में ये था कि इम्प्रूवमेंट जो कंटिन्यूअस है वो सेटिस्फैक्शन चारों कंट्रीज़ में दिखा रही थी। ये एक सिमिलैरिटी हो गई। इससे ये पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, पाया जाता है। मैनेजर्स को कल्चर के ऊपर रिलाई करना चाहिए कि वहाँ पे क्या कल्चर है। अगर नेशनल कल्चर फ़र्क है ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर से, तो managers should incorporate the aspects of organizational culture rather than the national culture. यानी वो अपने इदारे का कल्चर उसे प्रमोट करें और ये ना देखें कि उस मुल्क में क्या हो रहा है। अगर वहाँ सुस्ती का कल्चर है, देर से आने का कल्चर है, ओबीडियंस का कल्चर है, इनोवेशन का नहीं है, तो आप अपने इदारे का कल्चर बनाएं ताकि मैनेजर्स जो भी करें वो इस चीज़ को ध्यान रख के करें। इसकी रेफरेंस आपके लेफ्ट हैंड को दी हुई है।